अगर आप भी ना मेरे जैसे दाल, सब्ज़ी, रोटी या फिर हरी सब्ज़ी खा के ना बोर हो गए हैं, वैसे हरी सब्ज़ी खानी ज़रूर चाहिए, पर अगर कभी कभी बोर भी हो जाते हैं हम, अगर आप बोर हो गए हैं ना तो मैं आज आपके लिए अंडे की इतनी टेस्टी भुर्जी की रेसिपी लेकर आ गई हूँ, जिस जो शायद आपने यूट्यूब पर पहले कभी देखी भी नहीं होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना।
स्वागत है आप सभी का SWATI KI DESI RASOI में। तो फिर देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने ये पाँच से छः अंडे लिए हैं। मैंने छः अंडे का यूज़ किया है। अंडे को मैंने अच्छी तरीके से फोड़ लिया है एक बाउल के अंदर। तो आज हम बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बना रहे हैं ना भुर्जी, तो वीडियो के बिल्कुल एंड तक बने रहिएगा, छोड़कर बिल्कुल मत जाइएगा वरना आपको समझ में नहीं आएगी। तो एक फॉक की सहायता से मैंने सारे अंडों को फेंट लिया है। तो एक नॉन स्टिक कढ़ाई ले ली है जिसमें मैंने एक चम्मच तेल डाल दिया है। अब मैं सारे जो हमने अंडों को फोड़ के और फेंट के रखा था वो हम इसके अंदर ये डाल देते हैं। तो चलिएगा अब इसको हम अच्छी तरीके से चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से पका लेंगे। जब तक ये भुर्जी की शेप में नहीं आ जाते हैं, सब इकट्ठे नहीं हो जाते हैं, तब तक हमें इसको पका लेना है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, वरना अगर आप बेल आइकन प्रेस नहीं करोगे तो जब भी मैं आगे को वीडियो डालूँगी तो आप तक नोटिफिकेशन नहीं पहुँचेगा और आपको पता नहीं चलेगा कि मैंने नई वीडियो डाल दी है। तो चलिएगा इस तरीके से मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे अंडे को अच्छी तरीके से सेक लूँगी। तो इसको चलाते हुए सेकना है, क्योंकि अगर आप चलाएँगे नहीं तो इसकी वो बन जाती है, मतलब आमलेट जो होती है ना वो बन जाती है। आपको इस तरीके से जब तक ये बिल्कुल इकट्ठा नहीं होने लगता है और पैन को छोड़ने नहीं लगता है तब तक आपको इसको लगातार चलाते हुए पका लेना है। तो मैं इसमें अभी किसी भी मसाले का यूज़ नहीं कर रही हूँ, पहले मैं इसको सेकूँगी उसके बाद ही मैं इसके मसाले बनाऊँगी। यकीन मानिएगा ये भी मैंने पहली बार ही मैंने इस तरीके की Ande ki bhurji बनाई थी, वरना मैं भी डायरेक्ट वैसे बनाती थी जैसे मतलब कि पहले सारे मसाले जो होते हैं प्याज टमाटर इन सबको भून लिया, उसके बाद उसके अंदर अंडे फोड़ के डाल दिए। पर आज मैंने बिल्कुल ना डिफरेंट तरीके से मतलब बनाई। मैंने सोचा यार जब मैं बना ही रही हूँ डिफरेंट तरीके से तो क्यों ना मैं अपने फ्रेंड के साथ शेयर करूँ। तो चलिएगा सारी Ande ki bhurji भुन चुकी है, मैंने निकाल दिए बाहर। एक कड़छी तेल डाल दिया है उसी कढ़ाई के अंदर, आधा चम्मच जीरा डाल दिया है, सात से आठ मैंने हरी मिर्च को छोटा छोटा काट लिया था, अब मैंने इसके अंदर ये डाल दिया है। मिर्च भी अच्छी तरीके से भुन गई है। तो मैंने ये तीन मीडियम साइज़ की प्याज को ना बहुत मतलब छोटा छोटा काट लिया है। तो प्याज अगर आप छोटी काटेंगे ना तभी ज़्यादा टेस्टी लगेगी ये, मतलब इसकी भुर्जी के अंदर। तो आप भी छोटी छोटी प्याज को काट के अच्छी तरीके से इसको मतलब ज़्यादा गोल्डन नहीं करनी है, बस इसका कच्चापन मर जाए, बस जब तक हमें इसको सेकना है। तो चलिए प्याज भुन चुकी है। अब मैंने इसके अंदर एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच ही मैंने इसके अंदर नमक डाल दिया है। अब आधा चम्मच हम इसमें घर घर का ही पिसा हुआ गरम मसाला ऐड कर देंगे। तो चलिएगा सारे मसालों को अच्छी तरीके से भून लेते हैं। तो अभी हमें इसके अंदर इतना अभी पानी वानी या फिर अभी कुछ नहीं डालना है, अभी इस तरीके से ही सारे मसालों को हमें भून लेना है लो टू मीडियम फ्लेम पर ही।
तो चलिए हम इसके अंदर टमाटर डालेंगे। तो टमाटर मैंने ये चार लिए हैं छोटे छोटे साइज़ के, ज़्यादा बड़े नहीं थे। तो अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं इसके टमाटर, अगर आपको थोड़े ज़्यादा पसंद है थोड़े ज़्यादा डाल लीजिएगा, या फिर अगर थोड़े कम पसंद है तो आप इसके अंदर कम भी डाल सकते हैं। तो चलिएगा थोड़ा सा हम पानी डाल के इसके अंदर अब इसको अच्छी तरीके से गलने के लिए छोड़ देते हैं। तो थोड़ा चला देते हैं मसाला मिलाने के बाद हम इसको ढक के रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए, जब तक टमाटर गल नहीं जाते हैं। तो देखिएगा तीन से चार मिनट बाद टमाटर अच्छी तरीके से गल गए हैं। तो मैं आपको चला के दिखा देती हूँ। टमाटर जितने हमने बड़े बड़े काटे थे सब बिल्कुल मतलब गल चुके हैं अच्छी तरीके से। तो थोड़ा सा पानी मैंने इसके अंदर और डाल दिया है। तो आधा कटोरी के करीब मैंने इसके अंदर पानी डाला है। तो अब इसको थोड़ा सा और पका लिया है मैंने। तो अब जो हमने अंडों को भून के रखा था, अब मैं इसके अंदर ये डाल दूँगी। तो चलिएगा अब इसको भी मिला देते हैं। तो यकीन मानिएगा ये खाने में ना इतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है कि आप शायद सोच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि मैंने भी ना बिल्कुल फ़र्स्ट टाइम ट्राई करी थी इस तरीके की Ande ki bhurji बनानी। वरना मैं जल्दी का कहते हैं ना, चलती का नाम गाड़ी में इस तरीके का काम करती थी पहले, मतलब जल्दी जल्दी फटाक से बना देती थी। तो एक मुट्ठी मैंने ये धनिया काट लिया है, मैं इसके अंदर ये डाल देती हूँ। अगर आप कोई भी चीज़ बनाएं ना तो उसे दिल से ही बनाएं, वरना अगर आप ऐसे तीन पाँच करके बनाते भी हैं तो खाने में भी टेस्टी नहीं लगता है। और बस मतलब सब सोचते हैं बस तीन पाँच कर दिया, बस खा ही लिया, फिर तो खाने को क्या है, खाने को तो कुछ भी खा लो। तो चलिएगा हमारी Ande ki bhurji जो है बन के तैयार है, ढक देते हैं अब लिड, इसको सर्व कर लेते हैं। तो आप देख ही सकते हैं इसकी शक्ल से कितनी ज़्यादा टेस्टी बनी है, क्योंकि देखने में जितनी ज़्यादा स्वादिष्ट है, खाने में उससे कई गुना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना। और पहली बार मेरे चैनल पर आप आए हैं तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फिर मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आप तक नहीं पहुंचेंगे, और जब मैं वीडियो डालूँगी तो उसका नोटिफिकेशन भी नहीं जाएगा आपके पास, और बेल आइकन तो ज़रूरी प्रेस कर देना। तो चलिएगा फिर मैं आपसे मिलूँगी अब नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care.